हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज के इस सेशन में मैं लेके आई हूं Class 9th का demanded chapter natural vegetation and wildlife, और इस चैप्टर को हम करने जा रहे हैं बहुत ही नए और आसान तरीके से। आज की क्लास में हम इस पूरे चैप्टर को कर लेंगे खत्म, और वो भी बिल्कुल फटाफट से, कि आपके एग्जाम में अगर ये चैप्टर आ रहा है और आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको ये चैप्टर बिल्कुल हो जाएगा क्लियर। इस चैप्टर में बहुत कुछ लर्निंग है, I know. अलग अलग vegetation को लर्न करना है, वहां पे कौन कौन से टेम्परेचर, कौन कौन से पौधे, कौन कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं, बहुत कुछ लर्निंग है। लेकिन I hope इस नोट से आपको बहुत हेल्प मिलेगी और आप इसको क्विकली लर्न कर पाएंगे। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस चैप्टर में कौन कौन से टॉपिक्स हैं इंपॉर्टेंट वो मैंने आपको सारे बताए हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं इस चैप्टर को, और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। इस पूरी स्लाइड में आपका पूरा का पूरा चैप्टर है खत्म, पूरा का पूरा चैप्टर क्लियर कर दिया गया है। तो हम फटाफट से इसको क्लियर करेंगे, पढ़ेंगे, और अगर आपको कोई भी डाउट आएगा तो हम आप उस, उसको सॉल्व कर देंगे। तो चलिए बात करते हैं बेटा natural vegetation and wildlife के बारे में। सबसे पहले अपनी प्रथा को निभाते हुए हम नेचुरल vegetation की बात कर लेते हैं। नेचुरल vegetation ऐसी vegetation होती है जो नेचुरली ग्रो करती है। सबसे पहले मैं एक सवाल पूछना चाहूंगी, आप में से कौन-कौन से ऐसे बच्चे हैं जो जंगल में जाते हैं, फॉरेस्ट में जाते हैं प्लांट्स को पानी डालने? कौन-कौन से? आप लोग हंस रहे हैं मेरी बात पे, हंस रहे हैं ना आप लोग? हंसना नहीं है, मुझे आंसर देना है कि आप में से कौन-कौन सा ऐसा बच्चा है जो फॉरेस्ट जा रहा है, पानी डाल के आ रहा है, क्योंकि वहां पे इतने बड़े-बड़े ट्रीज पाए जाते हैं, कोई तो पानी डालने जाता होगा। है कोई आप में से? कोई तो होगा यार, तभी तो इतने ग्रो कर रहे हैं। नहीं, कोई भी नहीं है, क्योंकि वो वहां पे जितनी भी vegetation हो रही है, प्लांट्स, ट्रीज, श्रब्स, हर्ब्स जितने भी पाए जा रहे हैं वो सब नेचुरली ग्रो कर रहे हैं, और इसे ही हम कहते हैं natural vegetation. Natural sunlight, natural rainfall, पानी, इसी से वो ग्रो किए जा रहे हैं और इतने बड़े-बड़े पौधे, इतने बड़े-बड़े ट्रीज बन चुके हैं। तो ये होती है नेचुरल vegetation. और इसका दूसरा नाम होता है बेटा वर्जिन vegetation. <coughs> वर्जिन vegetation. तो आपको एग्जाम में पूछ सकते हैं what is the other name of natural vegetation, it is virgin vegetation. Okay, चलिए बेटा आगे हम बात करते हैं नेचुरल vegetation में ही होता है इकोसिस्टम। अब वो इकोसिस्टम क्या होता है? इकोसिस्टम एक ऐसा एनवायरनमेंट है जहां फ्लोरा एंड फॉना एक दूसरे पे करते हैं depend. Now what is flora and fauna? Flora is all the plant species, plants की variety, and what is fauna? Animal species, यानी कि एनिमल्स की वैरायटी, अलग-अलग प्रकार के प्लांट्स वो हो गए फ्लोरा, अलग-अलग प्रकार के एनिमल्स वो हो गए फॉना। तो एक पर्टिकुलर जगह में जब फ्लोरा एंड फॉना आपस में इंटरडिपेंड करते हैं उसे हम बोलते हैं इकोसिस्टम। और इसी के बाद एक टर्म आती है बायोम। बायोम होता है एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम को हम बायोम बोलते हैं। ये रही इन दोनों की डेफिनेशंस।
ठीक है, अब आते हैं एक पर्टिकुलर जगह की नेचुरल vegetation को अफेक्ट क्या करता है। बेटा नेचुरल vegetation को करते हैं पाँच फैक्टर्स अफेक्ट, जिसमें से हमने उसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया, रिलीफ और क्लाइमेटिक। और दोनों ही हेड के अंदर, रिलीफ के अंदर आते हैं आगे दो और, लैंड और सॉइल, और क्लाइमेट में आते हैं तीन, टेम्परेचर, फोटो पीरियड और साथ ही साथ प्रेसिपिटेशन। तो आइए इन फैक्टर्स को डिस्कस कर लेते हैं। एक पर्टिकुलर जगह की लैंड कैसी है, इसमें डिपेंड करती है उसकी vegetation, यानी कि वहां पे कैसे फ्लोरा एंड फौना पाए जाएंगे। क्योंकि अगर एक लैंड बंजर है वहां पे तो बहुत सारी क्रॉप नहीं उग पाएगी। अगर कोई लैंड बहुत ज्यादा उपजाऊ है तो वहां बहुत सारी खेती हो पाएगी। तो इसीलिए लैंड एक बहुत बड़ा फैक्टर है किसी भी पर्टिकुलर जगह की vegetation को पहचानने का। Next factor is soil. अब एक पर्टिकुलर जगह पे बहुत ही डेजर्टी सॉइल है, सैंडी सॉइल है, तो वहां पे बहुत सारे पौधे नहीं उग पाएंगे, वहां तो सिर्फ थॉर्नी बुशेस, कैक्टाई ये सब उग पाएगा। वहीं एलुवियल सॉइल है जो बहुत ही ज्यादा फर्टाइल होती है, <coughs> सॉरी, जो बहुत ही ज्यादा फर्टाइल होती है, वहां पे तो बेटा बहुत सारी क्रॉप्स उग पाएंगी, rice, sugar cane, wheat etcetera etcetera. तो सॉइल भी डिटरमाइन करती है एक पर्टिकुलर जगह की vegetation. अब हम आगे चलते हैं क्लाइमेटिक फैक्टर्स की तरफ। क्लाइमेट में सबसे पहले टेम्परेचर, एक पर्टिकुलर जगह का टेम्परेचर कैसा है वो डिपेंड करेगा वहां पे कैसी vegetation पाई जाएगी, यानी कि हाई टेम्परेचर पे कैसी क्रॉप्स उगेंगी, लो टेम्परेचर किन क्रॉप्स को चाहिए। तो बेसिकली हर एक क्रॉप या हर एक फौना हर एक टेम्परेचर में नहीं सर्वाइव कर पाता। तो इसीलिए नेचुरल vegetation और wildlife दोनों को ही क्या चाहिए, टेम्परेचर देखना है। क्या आपने कभी रास्ते में आपके अपने घर के पास, आपने अपने घर के पास पेंगुइन्स घूमते हुए देखे हैं, पोलर बियर्स देखे हैं? नहीं ना। क्यों? क्योंकि उनको ये वेदर सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे वो इस क्लाइमेट में, इस वेदर में। इसीलिए तो temperature is a very big factor. Second is photo period. Photo period का दूसरा नाम है सनलाइट, यानी कि कोई पेड़ पौधों को सनलाइट मिनिमल चाहिए होती है, कईयों को बहुत ज्यादा चाहिए होती है। Same goes for flora and fauna, क्योंकि सनलाइट से ही डिटरमाइन होता है temperature. Next is precipitation. Precipitation को बोला जाता है बेटा रेनफॉल। तो ये तो हम बचपन से पढ़ते आए हैं कि बारिश पेड़ पौधों को और खुशहाल बनाती है। तो precipitation is the only, sorry, it is a last factor that affects vegetation of a particular place. तो हो गए ना पांच फैक्टर्स, लैंड, सॉइल, बोलो मेरे साथ साथ, land, soil, temperature, photo period and precipitation. तो these are the five factors which affects vegetation and wildlife. Okay, let's move forward then. हमने बायोम कर लिया, इकोसिस्टम कर लिया, अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ vegetation के बारे में। अलग अलग फॉरेस्ट के बारे में पढ़ेंगे, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है। क्या क्या इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूंगी, सारा का सारा लर्न नहीं करना है। <coughs> सबसे पहले हम बात करेंगे ट्रॉपिकल एवरग्रीन के बारे में।
नाम से ही पता चल रहा है, सदाबहार, पता ही नहीं कब शेड करेंगे अपनी लीव्स। इंपॉर्टेंट क्या क्या कॉमन ट्रीज है? एल्बोनी, महागोनी। कॉमन एनिमल्स कौन से हैं? Lemur, deer. Tropical deciduous forest, और भी आगे इनके सब, अ, पार्ट्स होते हैं, मॉइस्ट एंड ड्राई डिसीडियस। सबसे पहले ट्रॉपिकल डिसीडियस क्या होते हैं? 6 से 8 वीक, अ, हफ्ते में, मतलब ड्राई समर में अपनी लीव्स को कर देते हैं शेड। कॉमन ट्रीज है साल एंड पीपल। कॉमन एनिमल्स है लिजार्ड्स एंड स्नेक्स। और आगे इसके दो सब पॉइंट्स है, moist deciduous and dry deciduous. दोनों में फर्क है। पहली बात तो रेनफॉल का। मॉइस्ट डिसीडियस को चाहिए होती है सौ, 100 से 200 सेंटीमीटर की रेनफॉल, वहीं ड्राई डिसीडियस को 70 टू 100 सेंटीमीटर की रेनफॉल चाहिए होती है। मॉइस्ट डिसीडियस आपको प्रोवाइड करता है बहुत ही वैल्यूएबल टिम्बर, वहीं ड्राई डिसीडियस कोई भी कमर्शियल ट्री, कमर्शियल प्रोडक्ट नहीं अवेलेबल कराता है। और फिर आप दोनों के एग्जाम्पल्स लर्न कर सकते हैं। ये इनके बीच में डिफरेंस है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। <coughs> Thorn forest and scrubs, trees are scattered and have long roots. Long roots क्यों? क्योंकि उपजाऊ नहीं है जगह, पानी के लिए उनको बहुत नीचे तक गड़ा होना पड़ता है। कॉमन प्लांट्स है palms and cacti, common animals है fox and wolf. Mountain forest यानी कि माउंटेनियस रीजन पे पाए जाने वाले फॉरेस्ट, यहाँ पे अलग-अलग vegetation पाई जाती है, अल्पाइन, तुंद्रा, ये vegetation के नाम है जो यहाँ पे पाए जाते हैं। फिर अगर हम बात करें मैंग्रोव फॉरेस्ट के बारे में, यहाँ पे सबमर्ज इन वाटर, पानी में पाए जाते हैं। एग्जाम्पल है क्वारा और अगर, एंड एनिमल्स है टर्टल्स एंड स्नेक्स। तो these was your, these were your various vegetations. अब हम बात करेंगे हमारी wildlife के बारे में। हमारी वाइल्ड, देखिए पहले मैं आपको स्पीशीज के बारे में बता दूं, आप कहोगे मैम डेटा नहीं बता रही हैं। 47,000 प्लांट स्पीशीज हमारे देश में पाई जाती हैं, fifteen hundred, 15,000 फ्लावरिंग प्लांट्स पाए जाते हैं और कुछ नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स भी पाए जाते हैं जिसकी फर्न्स, एल्गाई और फंजाई, ये सारे हमारे देश में पाए जाते हैं। वहीं अगर हम बात करें फौना की तो 90,000 एनिमल स्पीशीज हमारे देश में पाई जाती हैं। बहुत सारे एनिमल्स, बर्ड्स, फिश स्पीशीज हमारे देश में पाई जाती हैं। 5 से 8% वर्ल्ड में कंट्रीब्यूट करते हैं एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स भी हमारे देश के। तो बहुत बड़ी बात है यार, बहुत बड़ी बात है। <coughs> अब हमारे देश में गवर्नमेंट ने ऐसा क्या किया जिससे फ्लोरा एंड फौना को प्रोटेक्ट किया जा सके, और ये टॉपिक है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। 14 बायोस्फीयर रिजर्व्स लगाए। सबसे पहले मैं एक सवाल पूछूँगी, मेरे को कमेंट्स में आंसर चाहिए। जो जू बने होते हैं, जू वो किसके लिए बने होते हैं? आप लोगों के लिए, मतलब हमारे लिए बने होते हैं, हमारे एंटरटेनमेंट के लिए या नहीं? सिर्फ यस और नो में आंसर देना कि जू जो बने होते हैं वो हमारे लिए बने होते हैं कि नहीं। फटाफट से आंसर करो। <coughs> तो कुछ बच्चों को लग रहा है हाँ आपके लिए बनाए जाते हैं, तो मैं आपका डाउट क्लियर कर दूं बेटा, ये आपके लिए नहीं बनाए जाते। These zoos, these national parks are basically made to protect flora and fauna, क्योंकि उस जगह पे कोई भी जाके हंटिंग नहीं कर सकता, वो सेफ जगह है। तो फ्लोरा एंड फॉना को प्रोटेक्ट किया जाता है zoo, national park, biosphere reserve, wildlife sanctuaries, इन सब में। जिम कॉर्बेट तो आप सब गए होंगे, बहुत लोगों ने सुना होगा, है ना, टाइगर देख के आया मैं, सुना होगा, स्कूल्स वाले पिकनिक पे लेके जाते हैं, जिम कॉर्बेट ट्रिप पे लेके जाते हैं। तो ये भी बनाया गया है टू प्रोटेक्ट फॉना। तो बहुत सारे एफर्ट्स किए गए, बायोस्फीयर रिजर्व बनाए गए, फाइनेंशियल असिस्टेंट दिए बॉटैनिकल गार्डन्स को ताकि वो various kinds of flowers, plants उगा सके। <coughs> बहुत सारे प्रोजेक्ट स्टार्ट किए, project tiger, project rhino, project great Indian bustard. ये wildlife protection act 1972 में लाया गया to protect wildlife of our nation. India is the only country जहां लायन और टाइगर दोनों पाए जाते हैं। आप इस चैप्टर को आगे भी पढ़ोगे Class 10th में, फॉरेस्ट एंड wildlife नाम का चैप्टर है ज्योग्राफी में, ये सब वहां रिपीट होगा और इससे आगे आएगा। <clears throat> ठीक है बेटा। <clears throat> तो this was your full fledge chapter natural vegetation and wildlife. पूरा पूरा चैप्टर हमने कर लिया है खत्म। अब आप लोग ना टेंशन में हो गए कि मैम आपने क्विक रिवाइज करने के लिए तो चैप्टर करा दिया, लेकिन हमें क्वेश्चन में आंसर लिखने आएंगे तो हम आंसर कैसे लिखें, हमें वो तो दे दो। तो यार why fear when Reema ma'am is here, मैं हूं ना आपके साथ। मैंने इस चैप्टर की फुल फ्लेज पीपीटी इस माइंड मैप के पीछे दी हुई है, नहीं विश्वास आ रहा, दिखाती हूँ, ये देखो, full fledge definitions, flora fauna, factors affecting 5 के 5 आपने किए, लैंड, सॉइल, टेम्परेचर, सनलाइट, इकोसिस्टम के बारे में बताया, बायोम के बारे में बताया, फॉरेस्ट के एडवांटेज नहीं बताए ना, मैं बता देती हूँ। फॉरेस्ट के एडवांटेज आपके पेपर में भी आ सकते हैं और आप इसको खुद बना के भी लिख सकते हैं। ये हमें ऑक्सीजन देते हैं, ये रेन लाने में हेल्प करते हैं, ये बहुत, ये सॉइल इरोजन को रोकते हैं, ये बहुत तेज आते हुए पानी के फ्लो को कम कर देते हैं जिससे बाढ़ ना आए, और, और लाइवलीहुड देते हैं, रॉ मटेरियल देते हैं इंडस्ट्रीज को, एटसेट्रा एटसेट्रा। आप खुद भी बना के लिख सकते हो इसको। सारा डेटा दे रखा है जो मैंने आपको बताया। वेजिटेशंस के बारे में फुल फ्लेज एक्सप्लेन है कि कोई भी अगर आपको एक्सप्लेन करनी आ जाए तो आप 5 पॉइंट्स में उसको लिख सको, ठीक है। इसके बाद दोनों में डिफरेंस मैंने आपको बताया था, मॉइस्ट डिसीजेस और ड्राई डिसीजेस में बहुत बड़ा डिफरेंस है और बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस है जो आपके पेपर में आ जाता है, ये आपको पूरा दिया गया है। रेनफॉल कौन कौन से एरियाज क्या देता है और कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं इसके, वो सारा इसमें मेंशन्ड है, हर एक सब कुछ।
ये दो बार आ गया, sorry, mangroves, wildlife, distribution of wildlife और danger to wildlife. Danger to wildlife में ये है, हम रैपिडली फॉरेस्ट को काट रहे हैं, हम लोग हंटिंग करते हैं, हम पोचिंग करते हैं, ये सारे कारण की वजह से वाइल्ड लाइफ जो है वो डिप्लीट कर रही है और उसको सेव करने के लिए हमें कुछ ना कुछ एफर्ट्स करने पड़ेंगे, जिसके लिए सरकार ने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लाए हैं मार्केट में, इन्वायरमेंट में। तो this was your natural vegetation and wildlife. अब जैसे कि वादा किया था आपको मैं इंपॉर्टेंट बताऊंगी, तो इस चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट है वो क्या-क्या है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। सबसे पहला factors, factors affecting, oh, I'm sorry, factor affecting vegetation, okay? तो पांच फैक्टर जो थे आपके याद है, रिलीफ, मेरी राइटिंग को क्या हो गया यार, और, और बताओ, क्लाइमेटिक, रिलीफ में लैंड एंड सॉइल, और क्लाइमेट में टेम्परेचर, सनलाइट यानी कि फोटो पीरियड, एंड रेनफॉल यानी कि प्रेसिपिटेशन। आप लोग फोटो पीरियड और प्रेसिपिटेशन ही लिखेंगे, आपको समझ आ जाए इसलिए I have mentioned. Now different types of vegetation is very important. अब आप कहोगे मैम सारी करनी है, देखो मैंने आपको पहले ही बताया है, इसमें आप एवरग्रीन वाली बहुत इंपॉर्टेंट है, और difference in moist and dry deciduous बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद इंपॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट इंपॉर्टेंट है। <coughs> इसके बाद steps taken by government to protect flora and fauna, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट है बट ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसी के साथ हमारा natural vegetation and wildlife होता है पूरा का पूरा समाप्त। आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और आप लोग मुझे एक क्वेश्चन का आंसर देंगे कमेंट सेक्शन में, वो है व्हाट इज बायोम, और दूसरा है wildlife protection act कब आया? ये दो आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए। इसी के साथ हमारे चैप्टर खत्म होता है। इस चैप्टर की पीपीटी आपको मिल जाएगी science and fun ऐप पे। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो कर लीजिए। मैं रीमा घई इस चैनल पे आपको पढ़ाती हूँ एसएसटी बिल्कुल बढ़िया तरीके से। आपको अगर ये माइंड मैप वाला जो स्टेप लिया गया है, यानी कि इस तरीके से मैंने जो पढ़ाना शुरू किया है, अगर आपको अच्छा लगा और आपको ऐसे ही क्विक रिवीजन वाले चैप्टर चाहिए हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना और ये भी बताना कि नेक्स्ट वीडियो में आपको कौन सा चैप्टर चाहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।